गया में बुजूर्गों के सक्रिय और स्वास्त जीवन के लिए स्याम मेमोरियल हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर संदीप कुमार सिनहा हड़ी और नस रोग विससगे के द्वारा आयोजित ने सुल्क स्वास्त सिविर का आयोजन अपने नीजी नर्सिंग होम एपी कॉलोन स्याम मेमोरियल हॉस्पिटल में किया गया यह सिविर पिछले 9 वर्सों से लगातार हर महीने तीन तारीक आयोजित होता आ रहा है यह ने सुल्क स्वास्त सिविर स्याम मेमोरियल हॉस्पिटल में सुमद 10 बजे से शुरू होकर साम 6.5 बजे तक रहता है कभी-कभी मरीजों दो डॉक्टर, डॉक्टर संदीब कुमार और डॉक्टर योगिता सिनहा का योगदान रहा है इस सिविर को सफल बनाने में एस्वरिया हेल्थ केर के रिप्रेजेंटेटिव पिंटू पांडे की एहम भूमिका रही है अब सब्सक्रादे का इस इतिक है आई पड़र ऑने तोंपा लम्यक्तर शृश्म को सफिरें अमिका ज्योष पूले सब्सक्रादोनेनी, सन उससे भी के रुज़डर यहां और करके और अज़ीच का क्ईए आथ प्रेकाई जunyaनगा और आप प्रेम भी कुदार में किर दॉसे मैं और मिरे हजबन डॉक्टर संधीब कुमासिमा नौ सारों से ये कैम कर रहे हैं फ्री कैम हर मेने की तीन तारिखों जिसमें हम पेशेंट को मुप्त सुझा और मुप्त दवाया देते हैं ताकि पेशेंट जब ममारे आए तो वो एक संपूर इलाज लेकर जाए मुप्त सलाग सासाथ मुप्त दवाया देते हैं मुफ्त जाच भी होता है क्या यहां जाच मुप्त होता है जिसे हमोग्लोबील का जाच यूरिया का जाच एक बीमदी बहुत बड़ा जाच की पेशेंट के शरीर में कैसिम की मातरा कितनी है हो ठीक है या नहीं है अभी के स्टेडी में आया है कि 90 प्रतिशत लोगों को क्यार्शन का कमी है गोडी में तो वो जाच मुप्त होता है हमारे में हर महिने के तीम तारिग को रहते हैं हम हम छोग एक मुप्त क सभी उर्दिंस करते है जिसमें अलियोग इलाज होता है और बच्चों का बुरा कुछ समय के लिए बाधित हुआ था इसके अलावा पुछले नौ साव तेरा से हम लोग कर रहे हैं